आज का हमारा टॉपिक है Mid point formula. इस टॉपिक को समझने के लिए हम एक प्लेन लेंगे। लेट किया जाएगा कि P और Q x axis पर दो Points हैं और ओरिजिन पॉइंट P और Q point का Mid Point है, जिसकी वजह से O P और O Q to के बराबर होंगे। इसी तरह लेट किया जाएगा कि P one और Q one y axis पर दो Points हैं जिनका Mid Point origin point है, जिसकी वजह से O P one और O Q one की वैल्यू थ्री के बराबर होगी। अब हम डिस्कस करेंगे mid point formula for any two points in the plane. इसके लिए एक प्लेन लिया जाएगा। लेट किया जाएगा कि P one और P to इस प्लेन पर दो Points हैं जिनका Mid Point R के बराबर है। अब हम एक Line सेगमेंट M N खींचेंगे जो कि x axis के पैरेलल होगी। इस Line सेगमेंट का Mid Point भी are point होगा, जिसकी वजह से x to minus x बराबर होगा x minus x one के। यहां से x को जब is equal to की लेफ्ट साइड पर और x to को जब is equal to की राइट साइड पर लेकर जाया जाएगा तो हमें ये वैल्यूज हासिल होंगी। टू को जब is equal to की दूसरी साइड पर लेकर जाया जाएगा तो हमें x की वैल्यू ये हासिल होगी। इसी तरह हमें y की वैल्यू ये हासिल होगी। यहाँ से हम ये बात कहेंगे कि r points P one और P two points के Mid Points हैं। So this is the lesson of this session.